Hello friends, welcome to our YouTube channel. Today we are going to discuss class 7th chapter number 5 of history NCERT rulers and buildings. Rulers और buildings के बारे में इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे। फिगर वन, तो ये फिगर वन है। आप बहुत देखो कितना अच्छा ये कारागिरी है ना। ये shows the first balcony of Qutub Minar. ये कुतुब मीनार की बालकनी है, ये जो आपको पिक्चर दिखाई गई है। Qutubuddin Aibak had this constructed around 1199। Qutubuddin Aibak ने इसको 1199 में बनवाया था। Notice the pattern created under the balcony by small arches and geometrical design. तो आप देखो कितने सुंदर तरीके से इनको यो देखो ये आर्चरी ये होता है, ये देखो ये आर्चरी, ये इस टाइप का ये आर्चरी है, कितने सुंदर तरीके से ये बनाए गए हैं। तो ये देखो ये बनाए गए हैं एंड ज्योमेट्रिकल डिज़ाइन है इनमें। Can you see two bands of inscription under the balcony. तो आप ये देखो ये इंस्क्रिप्शन जाने के किसी भाषा में लिखा हुआ, ये देख रहे हो ना, ये देखो ये भाषा किसी भाषा में लिखा गया है, उसको इंस्क्रिप्शन बोलते हैं। तो under the balcony see two band, ये हमने देख लिए हैं। These are in Arabic, ये अरेबिक लैंग्वेज में लिखे गए हैं। Notice that the surface of the Minar is curved and angular. तो जो ऊपर है, ऊपर वाला जो पार्ट है वो कर्व्ड है, ठीक है, एक मुड़ा हुआ है और एंगुलर है। Placing an inscription on such a surface required great precision. तो ऐसा करने के लिए बहुत ज़्यादा आपको आर्ट होनी चाहिए अगर ऐसा काम करना है। Only most skilled craft person could perform this task. ये ऐसा काम सिर्फ जो बहुत ही स्किल्ड पर्सन है, क्राफ्ट पर्सन है, वही ये टास्क को कंप्लीट कर सकते हैं। Remember that very few buildings were made of the stone and bricks 1800 years ago. ये आपने बात याद रखनी है कि 800 साल पहले कोई भी ऐसी बिल्डिंग, बहुत कम ऐसी बिल्डिंग्स थी जो स्टोन से और ईंटों से बनी हुई थी। What would have been the impact of the building like Qutub Minar on observation in the thirteen year. तो लोगों का नज़रिया कैसा हो, हो, होता होगा, हुआ होगा थर्टीन सेंचुरी में जब उन्होंने ये कुतुब मीनार देखा होगा। Between the 8th and the 18th century, kings and their official built two kinds of structure. तो 18 और एट, 8 से लेकर 18 सेंचुरी के बीच में जितने भी किंग्स हुए हैं वो दो तरह के स्ट्रक्चर को बनवाती थी। The first were forts and a palaces, garden, residence and tombs. Safe protector.
And a grandiose place of a rest in this world and the next. तो फर्स्ट तो होते थे फोर्ट, यानी कि किले होते थे, उनके महल होते थे, उनके बगीचे होते थे जहाँ पे वो रहते थे, वो प्लेसेस होते थे। टूम यानी कि जो कब्र होती है वो प्लेसेस होते थे जहाँ पे वो अपने आप को ऐसा था वहाँ पे वो सेफ प्रोटेक्ट वगैरह रहना चाहते थे। The second वाला structure meant for a public activity, और सेकंड स्ट्रक्चर ऐसे होते थे जो उन्होंने पब्लिक एक्टिविटी के लिए बनवाए होते थे, जिसमें आ जाते हैं टेम्पल्स आ जाते हैं, मॉस्क आ जाते हैं, टैंक्स, वेल्स, आकारा वेंसरीज एंड आ बाजार्स, ये सब कुछ आ जाते हैं सेकंड स्ट्रक्चर में। Kings were expected to care for the, their subject and by making structure for their use and comforts, ruler hoped to win their praise. तो ये ऐसा क्यों करते थे किंग्स, राजा ऐसा क्यों करते थे? क्योंकि वो प्रेज चाहते थे, वो चाहते थे हमारी प्रशंसा की जाए। Construction activity was also carried only by other. वैसे कि जो कंस्ट्रक्शन की एक्टिविटीज़ थी वो कौन करते थे? उस वो वो करते थे मर्चेंट्स करते थे। दे बिल्ड टेम्पल्स, जैसे ये टेम्पल बनवाना, मॉस्क बनाना, वेल्स बनाना, ये ज़्यादातर इस टाइप के काम, क्योंकि भाई जनता से ही तो पैसा आता है ना। जैसे अब भी गवर्नमेंट को पैसा जनता से ही आता है, Rulers को भी ये पैसा है वो इन्हीं से आता था, मर्चेंट से। However domestic architecture large mansion haveli of merchants have survived only from the eighteen century. उसके बाद जो मर्चेंट्स थे उनकी हवेली एटीन सेंचुरी के बाद की जो हवेली है वही हमें मिलती हैं, क्योंकि मर्चेंट्स ने ही ये सब कुछ बनाया था, तो उसके पहले हमें बहुत कम देखने को मिलती हैं जो मर्चेंट्स के जो उनके घर वगैरह हैं। तो फिगर वन ये इसके बारे में बहुत डिटेल से थोड़ा सा बताया गया है। The Qutub Minar is a five storey high, ये पांच मंजिला है। The bond of the band of inscription you see are under its first balcony. The first floor was constructed by the Qutub Qutubuddin Aibak and the rest was Iltutmish around 1229. तो इसकी शुरुआत अगर देखें तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसकी शुरुआत की थी। फर्स्ट जो स्टोरी है उसको फर्स्ट फ्लोर को तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनाया था, बनवाया था, और जो बाकी का बचता हुआ है ये कुतुब मीनार, इसको इल्तुतमिश ने बनाया था, बनवाया था बारह सौ उनतीस को। Over the year it was damage by lightning and earthquake. बहुत से ये समय बाद ये देखा जाए इसको अर्थक्वेक यानी कि भूचाल वगैरह, भूकंप आने की वजह से और बिजली वगैरह से इसको बहुत ज़्यादा डैमेज हो गया था। और समय समय पे इसको रिपेयर्ड, इसको अलाउद्दीन खिलजी ने इसकी रिपेयर भी करवाई थी। मोहम्मद तुगलक हो गए, फिरोज शाह तुगलक हो गए, इब्राहिम लोदी, इन्होंने समय समय पे इसकी मुरम्मत भी करवाई है। तो ये क्या है? तो labour for the Agra fort, Agra fort कैसे बना था? बाय बिल्ट बाय अकबर, जो आगरा का फोर्ट है उसको अकबर ने बनवाया था। The Agra fort required 2000 stone cutter, तो उसके लिए 2000 स्टोन कटर थे जो स्टोन को काट रहे थे। दो हज़ार दो हज़ार थे cement and lime makers and 8000 labourers थे, यानी कि इतनी ज़्यादा लेबर काम कर रही थी आगरा के फोर्ट को बनाने के लिए। अब हम बात करेंगे engineering skill and constructions. Monuments provide an insight into the technology used for construction. तो जो मॉन्यूमेंट्स होते हैं, जो भी पुराने जो हमें बिल्डिंग्स मिलती हैं, उनसे हमें एक पता चलता है जो पुराने समय की जो कंस्ट्रक्शन में टेक्नोलॉजी यूज़ की गई थी उसके बारे में हमें पता चलता है। Take something like a roof for example, अगर हम रूफ की छत की बात की जाए, we can make this by a placing wooden beams और a slab of a stone across four wall. तो पहले क्या देखो जी, ये कैसे क्या होता था कि जो ऐसे फोर पिलर खड़े कर दिए जाते थे, ये देखो फोर पिलर खड़े कर दिए जाते थे और उसके ऊपर छत बना दी जाती थी। पहले ऐसा होता था, ये अभी वैसे तो हम ऐसा ही करते हैं, है ना, अपने घरों में। We can make this by a placing wooden, तो उसके ये जो बीम्स होते हैं ये वुड के भी हो सकते हैं और ये स्टोन के भी हो सकते हैं। But the task become difficult, मगर ये टास्क बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो जाएगा। If you want to make a large room with an elaborate super structure, तो अगर आप एक बड़ा सारा रूम ऐसा बनाना चाहते हो और उसको एक सुपर स्ट्रक्चर के साथ इलेबोरेट करना चाहते हो, इसके लिए आपको और ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड स्किल चाहिए बनाने के लिए। Between the seventh and the tenth century, seventh और टेंथ सेंचुरी में देखें, architect started adding more rooms. तो उसमें seventh to eighteen tenth century के जो आर्किटेक्ट थे उन्होंने ज़्यादा और रूम्स, डोर्स और विंडोज़ बिल्डिंग में एडिंग करना शुरू कर दी। Roofs, doors and windows were windows were still made by a placing a horizontal beam, तो हॉरिजॉन्टली बीम बनाए जाते थे अक्रॉस टू वर्टिकल कॉलम, तो वर्टिकल कॉलम के ऊपर ही बनाए जाते थे। A style of architect called a terrabate और a corbelled. Between the 8th and 13th century, the terrabate style was used in the construction of the temples, mosque, mosque, uh, tomb and in building attract to a large stepped wells. तो ये बाउलीज वगैरह के लिए ये जो हॉरिजॉन्टल बीम बनाने का जो था वो यही इस स्टाइल से ही वो करते थे। ओके, देन ये आप देख सकते हो, देखो ये क्या है, रंजी की बावरी और the Queen's stepwell located in the Bundi in Rajasthan is the largest among the 50 step well. बाउली क्या होता है ना, ये स्टेप होते हैं और उसके में पानी होता है। That were build, build to meet the needs of what, need for water. Water की नीड्स पूरी करने के लिए ये बनाया गया था। रंजी की बावरी क्वींस स्टेप वेल बोला जाता है। और नो, ये जो बाउली है it is known for its architectural beauty and the baoli was constructed in 1699। ये जो बाउली है इसको 1699 में इसको कंस्ट्रक्ट करवाया गया C E by Rani Natwat ji the queen of Raja Anirudh Singh of a Bundi ने बनवाया था। तो ये टू ए यानी कि ये वाली आप बिल्डिंग देख रही हो, टू ए फिगर है। Screen in the Quwwat ul Islam mosque Delhi late twelfth century, twelfth century की ये जो मॉस्क का ये एस टाइप से बना हुआ है। तो ये जो फिगर, फिगर देख रहे हो टू बी वाली कोलाबोरेटेड टेक्निक ये होती थी, sorry corbelled technique used in the construction of the screen, तो ऐसे बनाई जाती थी। ओके, देन हम बात करेंगे temple construction in the early eleventh century. Early eleventh century के टेम्पल्स की क्या कंस्ट्रक्शन होती थी उसके बारे में पढ़ेंगे। The Kandarian Mahadeva temple dedicated to Shiva by constructed in 1999 by the king Dhangadeva of the Chandela dynasty. Chandela dynasty के एक राजा हुआ करते थे धा-, धांगादेवा, जिन्होंने 999 में एक टेंपल बनाया था। शिवा को वो टेंपल डेडिकेट करता था और उस टेंपल का नेम है कंदारिया महादेवा। ओके, तो इस टेंपल को आप देख सकते हो, थ्री बी में, थ्री बी में दिस वेयर इज थ्री बी, तो ये रहा, ये इस टाइप का ये बत-, बना हुआ है, ठीक है। ये इसका अब डिस्क्रिप्शन बताया गया है। Is the plan to temple, तो प्लान ऐसे बनाया गया था कि ऐसे बनाया जाएगा। An ornate gateway led to an entrance and the main hall and mahamandapa where dance were performed. The image of the chief deity was kept in the main shrine Garbhagriha. This was place for a ritual worship, worship, uh, where only the kings, his immediate family and a priest gather. The Khaj-, Khajuraho complex contained royal temples where a co-, commoners were not allowed to enter. The temples were decorated with the elaborately carved sculpture. तो आप देख सकते हो, ये देखो इस टाइप से वो टेम्पल बनाया गया था। इस टेम्पल की जो एंट्री है, यहाँ पे एंट्री होती थी और यहाँ पे जो भी होता था सारे जो, अ, डांस वगैरह हो रहा है, तो इसमें इस तरीके का जो टेंपल थी इसमें जो सिर्फ, अ, रॉयल फैमिली है और जो बड़े बड़े चीफ्टन्स हैं वही इसमें आते थे, कॉमन मैन अलाउ नहीं थे। और जो डाइटी की जो डाइटी थी, देवी देवते की मूर्ति स्टैचू होता था, वो आगे के रूम में रखा जाता था। इस टाइप के वो बनाते थे ये टेम्पल्स। आगे फिगर नंबर फोर में आप देख सकते हो, this is the figure number four, the Rajesh the Raja Rajeshwara temple at the Thanjavur. ये एक राजा राजेश्वर टेंपल है जो थांजावुर में है, है द टॉलेस्ट शिखरा। तो इसकी जो शिखरा, शिखरा जाने के सबसे ऊपर, among the temple of its time, the construction it was not easy because the there were no cranes in those days and 90 ton stone for the top of the shikhara was too heavy to lift manually. बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें जो शिखरा है ये देखो सबसे ऊपर जो ये बनाया गया है, गुम्बद बनाया गया है, तो ये उस समय पे क्रेन वगैरह नहीं होती थी। अब तो क्रेन्स है, बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी आ गई है। उस समय पे 90 टन यानी कि टन होते हैं क्विंटल, इतने क्विंटल नाइन यानी कि नाइन्टी हंड्रेड किलोग्राम इतना भारी को कैसे ऊपर तक लेके गए होंगे, कैसे इसको लिफ्ट किया होगा, इसको शिखरा को लिफ्ट करना बहुत ज़्यादा मुश्किल था। So the architect build an inclined path to top to top the temple, placing the boulder to roll roller and rolled it all the way to the top. तो देखो जो इंजीनियर्स ने क्या किया, तो इसको लेके जाना था, देखो भाई ये इतनी तो हमारी बिल्डिंग बन गई है, हमने शिखर रखना है, तो उन्होंने इस टाइप से ये ऐसे बनानी शुरू कर दी, ये ऐसे बनाना उन्होंने शुरू कर दिया। तो ऐसे ना रोल करके तो फिर यहाँ पे लेके गए थे उस समय में, इस इस तरीके से उन्होंने ये टेक्निक अपनाई थी। So the architect build an inclined path to the top of the temple, place the boulder on a roller and rolled it all the way to the top. The path started more four kilometre away. तो ये चार चार किलोमीटर दूर तक ये पाथ शुरू होता था, हो रहा था। It did not to be steep. This was a dismantle after the temple was constructed, but the residents of the area remembered the experience of the construction of the temple for a long time. तो जो वहाँ के रहने वाले लोग थे उनको तो देखो कितनी मुश्किल से चार किलोमीटर कितना दूर ही होता है ना, चार किलोमीटर, तो वहाँ से ये ऐसे लेके जाना है ना, इतना भारी वो है ना जो ऊपर शिखर रखना था, तो ये सब कुछ जो एक्सपीरियंस रेजिडेंस यानी कि वहाँ के रहने वाले लोगों को बहुत समय तक याद रहा। Even now a village near the temple called a Chandrapallam, the village of the incline. तो वहाँ पे एक विलेज है जिसको विलेज ऑफ इंक्लाइन यानी कि उसका नेम है चरुपल्लम, चरुपल्लम है उस विलेज का जहाँ से ये मतलब शुरू हुआ था, ये प्रोसेस शुरू हुआ था। ओके, देन आगे हम बात करेंगे to technology and the stylistic developments are are noticeable from the twelfth century. Twelfth century से और भी ज़्यादा टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट हो गई थी। The weight of the super structure above the doors and windows are sometime carried by arches. तो आर्क्स क्या होते हैं? आर्क लाइक, uh, इस टाइप की शेप होती है, है ना। तो ये आर्क्स वगैरह बहुत ज़्यादा बनाने शुरू कर दिए थे डोर्स पे, विंडोज़ पे, was sometime carried by arcs. This architecture from was a arcuate, तो इस स्ट्रक्चर को आर्कुएट बोला जाता था। तो आप कंपेयर कर सकते हो ये जो फिगर है, तो ये देखो ये की स्टोन, यहाँ पे की स्टोन होता था। ये देखो जो फाइव ए, फाइव ए फिगर है, ये क्या है? द ट्रू आर्क, ये ट्रू आर्क है। The keystone at the centre of the arch, ये जो सबसे सेंटर में है इसको की स्टोन बोला जाता है। Transfer the weight of the super structure of the base of the arch. तो ये जो मेन है ना, जो सारा भार है यहाँ पे है, ठीक है, इस की स्टोन में है जो भार होता है ना, ऊपर वाला जो भार सहना है, क्योंकि ऊपर भी है ना, अ, मतलब दीवार खड़ी है। तो ये देखो ये नंबर टू, फाइव बी पे ये ट्रू आर्क है। डिटेल फ्रॉम द इलाही दरवाज़ा है, ये फोर्टीन सेंचुरी में बनाया गया था। कु-, अ, कुव्वत उल इस्लाम मॉस्क दिल्ली का है ये। और फिगर सिक्स में आप देख सकते हो this is a painting from the Akbarnama, Akbarnama से ली गई है। अकबरनामा के बारे में हमने पढ़ा था ना प्रीवियस लेक्चर में। Dated 1590 to 1595, showing the construction of the water gate at the Agra Fort. Agra Fort में कैसे ये कंस्ट्रक्ट हो रहा था वो उसके बारे में ये दिखाया गया है। तो आगे हम बात करेंगे लाइमस्टोन के बारे में। Limestone, limestone cement was increasingly use in construction. अब पहले सीमेंट नहीं, अब लाइमस्टोन यूज होने लग गया है इस समय भी। This was a very high quality cement. ये जो लाइमस्टोन सीमेंट होता था ये बहुत हाईली क्वालिटी सीमेंट होता था, which when it mixed with stone chips harden into concrete. तो जब भी इसको मतलब, अ, इसको मिलाया जाता था ये जो बहुत हार्ड हो जाता था, वो स्टोन बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाता था, यानी कि वो टूट, टूटता नहीं था, मजबूत हो जाता था। This made construction of a large structure easier and faster. तो इस लाइमस्टोन से जो कंस्ट्रक्शन है वो बहुत ज़्यादा ईजी और जल्दी होने लग गई। तो इससे आप, अ, सिक्स फिगर भी देख सकते हो, ये देखो ऐसे लाइमस्टोन से बन रहा है, आप देख सकते हो। आगे building temples and a mosque and tanks, इसके बारे में अब हम देखेंगे। Temples and mosques were beautifully constructed because they were a place of worship. जो राजा थे वो क्या करते थे, Rulers थे वो क्या करते थे, जो टेम्पल्स थे और मंदिर हैं और जो मस्जिदें हैं उनको बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल उनको बनवाते थे, क्योंकि ये एक पूजा का प्लेस था जहाँ पे भगवान की पूजा की जाती थी। They were also meant to demonstrate the power, तो ये उनकी राजा होते थे जो उनकी पावर को भी डेमोन्स्ट्रेट करता था, उनकी वेल्थ को, और उनका वो डिवोशन भी दिखाता था कि वो भगवान को कितना मानते हैं, ये सब कुछ रिप्रेजेंट करता था टेम्पल्स और mosque. Take the example of the Raja Rajeshwar temple, जो राजा राजेश्वर टेम्पल है, and inscription mention that it was built by a king Raja Raj Raja Deva for the worship of his goddess Raja Rajeshwaram. तो ये इस उन्होंने इंस्क्रिप्शन में भी मेंशन किया है कि ये इसको बनवाया किसने है, राजा राज, राजा देवा ने बनाया है, और इसमें वो अपने गॉड की पूजा करते हैं, उनके लिए बनवाया है, और उनके गॉड का नेम राजा राजेश्वरम बोला है। Notice how his name of the rulers and the goddess are similar. तो हमने देखा ना राजा और जो गॉड है उनका नेम कितना सिमिलर दिखाया गया है। The king took the god's name because it was auspicious and he wanted to appear like a god. जो किंग्स थे वो ऐसे ही नाम मतलब अपने लिए यूज़ करते थे क्योंकि वो दिखाना चाहते थे, वो अपने आप को ऑस्पिशियस दिखाना चाहते थे, वो ऐसा दिखाना चाहते थे कि वो भी एक गॉड के जैसे हैं। Through the rituals of worship in the temples one god Raja, Raja Rajadeva honoured another Raja Raj, मतलब वो अपने आप को भगवान की तरह प्रस्तुत करना चाहते थे, अपने आप को वो ऑनर चाहते थे गॉड जैसे अभी लोग मेरे को ऑनर करें, ठीक है, मेरी रिस्पेक्ट करें। The largest temple were all constructed by the kings. The other lesser deities in the temple were gods and the goddess of the allies and subordinates of the ruler. The temples was a miniature model of the world ruled, uh, ruled by the kings and his allies. तो क्या जो टेम्पल्स होते थे, जो मंदिर होते थे, ये, अ, बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट थे क्योंकि द, अ, जो ये डाइटीज़ वगैरह होती थी, डाइटीज़ यानी कि मूर्तियाँ होती थी, देवी देवते होते थे टेम्पल्स में, वर द गॉड, वो या वहाँ पे वो जो देवी देवते को पूजते थे वो उनकी डाइटीज़ होती थी, वो सबॉर्डिनेट होती थी रूलर के। और जो टेम्पल मिनिएचर मॉडल था वर्ल्ड का, पूरे संसार का, संसार का उनके एक छोटा मॉडल है जहाँ पे जो किंग है और उसके एलीज हैं। As they were worship their deities together in the royal temple, तो चाहे वो सभी इकट्ठे ही टेम्पल में वो उस डेटी की पूजा कर रहे हैं, it seems as if they brought the just rule of the god on the earth. तो ये ऐसा दिखा रहे हैं कि जो गॉड हैं, गॉड का गॉड हैं अर्थ पे, वो ही रूल कर रहे हैं। Muslim Sultan and a Padshahs did not claim to be incarnation of God, but a Persian court chronicle describe the Sultan as a shadow of the God. तो जो मुस्लिम सुल्तान थे वो कभी भी क्लेम नहीं करते थे गॉड के इनकारनेशन में, मगर जो पर्शियन कोर्ट में एक क्रॉनिकल्स मिला है जिसमें डिस्क्राइब किया गया है सुल्तान को as a shadow of God, उसको शेडो बोला गया है सिर्फ गॉड की। And inscription in the Quwwat ul Islam, तो कुव्वत उल इस्लाम में जो कि एक मॉस्क है Quwwat ul Islam, explain that God choose a Alauddin as a king because he had the quality of a Moses and a Solomon. तो उसमें ये बताया गया है कि जो अलाउद्दीन थे उनमें क्वालिटी थी और इसीलिए जो गॉड है, भगवान है, उन्होंने उसको एज अ रूलर चुन, चुना है। द ग्रेटर लॉ गिवर, क्योंकि वो एक मोसेस एंड सोलोमन है, यानी कि एक great law giver, law giver of the past. The greatest law giver and the arch-, uh, architect was a good him, God himself. He created the world out of the chaos and introduced order and symmetry. तो उन्होंने बहुत अच्छे से सिमेट्री में काम किया है और बहुत अच्छे से सब कुछ बनवाया है, जैसे कि गॉड ने बहुत अच्छे सिमेट्री से सब कुछ बनाया है। तो ये फिगर सेवन आप देख सकते हो, प्लान ऑफ द जामा मस्जिद। ये ऐसे प्लान किया गया था कि जामा मस्जिद ऐसे बनाई जाएगी। Build by Shahjahan in his new capital as Shahjahanabad. Shahjahanabad एक न्यू कैपिटल थी शाहजहां की। जामी मस्जिद बनाने का उनका ये ऐसा प्लान था 1650 टू 1656 में। Okay, you can see this. Now as each new dynasty came to power, जैसे भी कोई भी डायनेस्टी पावर पे आती थी, kings wanted to emphasize their a moral right to be ruler. तो वो अपना मॉरल राइट मानता था कि वो रूल कर सकता है। Constructing place of worship provide rulers with the chance to proclaim their a close relationship with God. तो वो ये उनका क्लोज रिलेशनशिप रिप्रेजेंट कर, करना चाहते थे मॉस्क वगैरह जो वर्शिप प्लेस को कंस्ट्रक्ट करने के, अ, साथ। Especially important in an age of the rapid political change, ruler also offered a patronage to a learned and a pious and तो वो अपने मतलब अपने दरबार में वो लर्न्ड और जो पवित्र लोग होते थे, पढ़े लिखे को लोग होते थे, उनको भी एज अ पैट्रोनेज रखते थे, सलाहकार वगैरह रखते थे। And tried to transform their uh, capitals and uh, cities into a great culture centers that brought fame to their rules and their realm. It was a widely believed that the rule of just king Just king would be an age of a plenty when he when the heavens would not uh, not withhold rain. तो ऐसा माना जाता है, ऐसा बिलीव किया जाता है, the rule of a just king would be an age of plenty. जो रूल है एक राजा का वो एक प्लेन एज ऑफ प्लेंटी है, जब जो हेवन है, जब हेवन में रेन नहीं होती तब। एट द सेम टाइम उसी समय में making precious water, precious water को बनाना अवेलेबल बाय कंस्ट्रक्टिंग टैंक। तो उसके लिए वो क्या करते थे, इससे बचने के लिए वो, अ, टैंक्स वगैरह की कंस्ट्रक्ट करवाते थे। And reservoir was a in reservoir was highly praised, जो रिजर्वियर वगैरह वो भी बहुत प्रेज्ड, अ, काम था उनका। सुल्तान इल्तुतमिश वन यूनिवर्सल रिस्पेक्ट, इसलिए जो ये सुल्तान इल्तुतमिश थे उनको यूनिवर्सल में पूरे संसार में रिस्पेक्ट मिली क्योंकि उन्होंने कंस्ट्रक्शन करवाया था large reservoir just outside Delhi Kunha. Delhi Kunha में उन्होंने एक बहुत बड़ा रिजर्वियर बनवाया था। It was called a Hauz Sultani, जिसको हौज़ सुल्तानी बोला जाता है, जिस, अ, और द किंग्स रिजर्वियर भी बोला जाता है। Can you find in map one the chapter number three? Chapter number three में आप खुद देखोगे। Ruler, uh, often construct tanks and reservoir, जो Rulers थे वो मॉस्क एंड टेम्पल से बनवाते ही थे, हमने देखा है, और वो टैंक्स और रिजर्वर्स भी बनवाते थे, बिग भी बनाते थे, स्मॉल भी बनाते थे, for the use of the ordinary man, जिससे वो जो आम जनता है उसको कोई, अ, मुश्किल ना आए, कोई तकलीफ ना होई। Okay, sometime these tanks and a reservoir were a part of the temple. कभी कभी ये जो रिजर्वियर हैं, सरोवर हैं, ये टेम्पल्स जो मॉस्क का पार्ट भी होते थे। Note the small, uh, small tank in a Jami Masjid, Jami Masjid में भी एक स्मॉल टैंक है और गुरुद्वारा में भी होता है। Place of worship congregation for the six six में भी, जैसे ही आप देख सकते हो ये फिगर में हरमंदिर साहिब जो गोल्डन टेम्पल है विद द हॉली सरोवर, ये हॉली सरोवर है यहाँ पे, हाँ, जो कि अमृतसर में है। तो ये रहा हमारा, ये आज हम यहीं तक करेंगे और बाकी का चैप्टर हम नेक्स्ट, अ, लेक्चर में डिस्कस कर लेंगे, नेक्स्ट पार्ट टू में डिस्कस करेंगे। Thanks for listening me, God bless you. जितना भी पढ़ाया है अच्छे से आपने भी खुद भी पढ़ना है। थैंक्स।